इस्राइल हमास युद्ध के बीच इस्राइल और लिबनान में भी जबरदस्त जंग छिड़ गई है इस्राइल के ताबड़तोड हमलों से तम-तमाय हिजबुला ने भी भीशन पलटवार किया है इस्राइली सेना ने बताया कि हिजबुला ने भीते मंगलवार यानी 24 सितंबर को इस्राइल पर लगभग 300 रॉकेट दागे सेन प्रवक्ता रियर एड्मिरल डैनियल हेगरी ने कहा कि इस्राइल पर करीब 300 रॉकेट दागे गए जिसमें से छे नागरिक और सेनी खायल हुए जिन में से अधिकांच को हलकी चोटे आई हैं उत्तरी इस्राहिल शहरों जैसे हाइफा, साफेद और नाजरेत पर हवाई हमले किये गए याजव खाई च्वाज एाख में से लॉके अधिके पुम्मूजा के इस्राइल हो स्क्राइब को स्वाद ऑ्र करतमाच का च्राहिए च्श्वार गष्टे प्सक्राइब गवाशे का ल्यां पोड्या करlä दोन नेन छी जड़ा एल्मिक चिली जजवार है। नेमयटन के चिली जड़ा ब्रवला और प्र competing ड्रोमोहला और ठाय तोर्ट चिलींड Τैन्छ लीज़ार प्मलारान शीजवार ब्रेफने खीजस्ऑemment को ट रिऐ खिलाध इल्छया इंथ वहीं हिजबुला ने अपने वरिष्ट कमांडर इबराहिम को बैसी की मौत की पुष्टी की है समू ने बयान जारी कर कहा कि वो येरुशलम के रास्ते में शहीद हुआ कुबैसी हिजबुला की मिसाइल और रॉकेट बल का अतरिक्तर केंडरिय कमांडर था वह साल 1980 के दशक में हिजबुला में शामिल हुआ था उसने संगठन के भीतर कई मौतपुर्ण सेन भूमी का निभाई हिजबुला ने बताया कि उसके लडाकों ने अटलिट बेस में इसरायल के विशेश नौसेनिक टास्क यूनिट शायद 13 के मुख्याले पर हमला कर ड्रोन से हवाई उपरेशन को अंजाम दिया इसमें इसरायली अधिकारियों और सेनिकों के ठिकानों को निशाना बनाये गया लडाकों ने जवाबी हमलों में रॉकेट या इंटरसेप्टर मिसाइलों के कुछी हिस्से जमीन पर गिरने के उपरी गैलीली के माउन मेरोन इलाके में आग लगी उपरी गैलीली के एक शहर रोश पिना में एक आवासी ये इमारत को काफी नुकसान पहुँचा इसराइल का लेबनान में सीधा संघर्ष होने से मिडिली इस्ट में गहराता संकट पूर्ण युद्ध में बदल सकता है इसमें इरान समर्थित यमन और इराग के समू भी शामिल हो सकते हैं हिजबुला के हमलों से इसराइल के सीमावरती शहर किरियत शमोना में एक लोकल मिनिसिपल स्टोरेज फैसिलिटी को भारी नुकसान पहुँचा है लेबनान में दशकों के बाद इसराइल की और सी किये गए भीशन हमले ने दोनों देशों को युद्ध के और करीब ला दिया है हिजबुला ने कहा कि उसने राद भर में कई इसराइली सेने ठिकानों को फादी रॉकेट से निशाना बनाया समूह ने बताया कि लड़ाकों ने मंगलवार को उत्तरी इसराइल में दादो सेने अड़े पर अपने लक्षों के अलावा लगभग पचास और रॉकेट दागे वही निउस एजनसी एपी के मताबिक इसराइली पीम ने लेबनान के आम लोगों से आगरह किया कि वो हिजबुल्ला के खिलाफ हवाई अभियान को आगे बढ़ाने से पहले अपने घरों को खाली करने के लिए उनकी अपील पर ध्यान दे इसराइल का युद्ध आपके साथ नहीं हिजबुल्ला के साथ है बहुत लंबे समय से हिजबुल्ला मानवधाल के रूप में इस्तमाल कर रहा है एक बार हमारा ओपरेशन खत्म हो जाने के बाद आप सुरक्षित रूप से अपने घरों में वापस आ सकते हैं इस बीच इसराइल ने लगातार दूसरे दिन लेब्नान में हिजबुल्ला के कबजे वाले इलाकों पर हमला किया लेब्नान के स्वास्थ मंत्राले ने बताया कि बेरूत के गोबेरी इलाके में एक इमारत पर हमला होने से कम सिकम 6 लोग मारे गए और 15 घाईल हो गए इससे पहले इसराइली सेना ने अचानक से हेजगुला के दरजनों ठिकानों पर रात में हमला किया था लिबनानी अधिकारियों ने वताया था कि इन हमलों में 50 बच्चों और 94 महिलाओं समेच 598 लोग मारे गए और 2835 लोग घायल हुए झाल अर्श कारा दो ने दो एंची जा राशा मारे चारियों तो झाल थाज़ गपए गबसाया